एम ए फाइनल राजनीति विज्ञान, छठा प्रश्न पत्र, भारतीय शासन एवं राजनीति। और आज का हमारा टॉपिक, भारत में मिलीजुली गठबंधन सरकारों की राजनीति। मित्रों, भारतीय संविधान द्वारा केंद्रीय और राज्य स्तर पर संसदीय व्यवस्था को अपनाया गया है। संसदीय व्यवस्था शासन की वह व्यवस्था है जिसमें व्यवस्थापिका और कार्यपालिका परस्पर संबंधित होते हैं। कार्यपालिका का गठन व्यवस्थापिका में से किया जाता है और कार्यपालिका यानी मंत्रिमंडल जो है व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी होता है। उत्तरदायित्व का अभिप्राय ये है कि वास्तविक कार्यपालिका अर्थात मंत्रिमंडल उसी समय तक अपने पद पर रहता है जब तक उसे व्यवस्थापिका के लोकप्रिय सदन यानी भारत में जो लोकसभा है उसका विश्वास प्राप्त हो। साधारण जन की भाषा में प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री का जो कार्यकाल है वो कोई निश्चित नहीं होता है। अधिकतम पाँच साल है, लेकिन उससे पूर्व भी यदि उनका विश्वास नहीं हो, निम्न सदन में लोकसभा में उनका विश्वास मत नहीं प्राप्त हो तो समय से पूर्व भी उनको हटना पड़ सकता है। इस संसदीय व्यवस्था में सर्वप्रथम केंद्रीय स्तर और राज्य स्तर पर व्यवस्थापिका के निम्न सदन के चुनाव होते हैं। इन चुनावों में जब किसी एक राजनीतिक दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त हो जाता है और वो राजनीतिक दल अपना एक नेता चुन लेता है, तब राज्य का प्रधान यानी जो राष्ट्रपति है वो क्या करता है, बहुमत दल के नेता को प्रधानमंत्री पद पर मनोनीत करता है तथा मंत्रिमंडल के गठन के साथ ही एक दलीय सरकार का गठन हो जाता है जब किसी एक दल को स्पष्ट बहुमत मिलता है तब। लेकिन जब लोकसभा के चुनाव में किसी एक राजनीतिक दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं होता, त्रिशंकु लोकसभा या त्रिशंकु विधानसभा की स्थिति बनती है, तब क्या होता है, राजनीतिक दलों और दलीय नेताओं के बीच गठबंधन को जन्म देने की प्रक्रिया प्रारंभ होती है। और जो गठबंधन राज्य के प्रधान को अपने बहुमत से आश्वस्त कर देता है, उस गठबंधन के नेता को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया जाता है। और इस प्रकार से गठबंधन का जो नेता होता है वो प्रधानमंत्री बनता है और मिलीजुली सरकार का गठन करता है। इस प्रकार मिलीजुली सरकार या गठबंधन सरकार एक ऐसी सरकार होती है जिसमें कम से कम दो राजनीतिक दलों की भागीदारी होती है, कम से कम। अब ये मिलीजुली या गठबंधन सरकार के भागीदारों की, भागीदार दलों की संख्या तीन, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात कितनी भी हो सकती है, लेकिन मिलीजुली सरकार का नाम प्राप्त करने के लिए सरकार में कम से कम दो दलों की भागीदारी आवश्यक है। तो ये होती है मिलीजुली सरकार।
जो मिलीजुली सरकार होती है वो राजनीतिक समुदायों तथा शक्तियों का गठजोड़ है जो अस्थायी और कुछ विशिष्ट प्रयोजनों के लिए होता है और राजनीतिक दलों का ये मिलन जो है सरकारों के निर्माण या उनकी रक्षा करने के लिए बनाया जाता है। मित्रों, मैं आपको बता दूँ, कई बार ये मिलीजुली सरकार या गठबंधन जो है वो चुनाव से पूर्व भी कर लिया जाता है, कई दल मिलकर के चुनाव लड़ते हैं और कई बार ये स्पष्ट बहुमत प्राप्त न होने की स्थिति में चुनाव के बाद भी राजनीतिक दल मिलकर के भी अपना बहुमत साबित करने का प्रयास करते हैं। अब हम चर्चा करते हैं मिलीजुली गठबंधन सरकारों के लक्षण क्या हैं। लक्षणों में पहला आता है, मिलीजुली सरकार में कम से कम दो भागीदारी दल होते हैं। भागीदार दलों की संख्या दो या दो से अधिक कितनी भी हो सकती है। दूसरे लक्षण है, भागीदार दल जो होते हैं वो गठबंधन की राजनीति को कुछ प्राप्ति के लिए अपनाते हैं और ये जब भी कुछ प्राप्त करना, जैसे सत्ता को प्राप्त करना चाहते हैं, सत्ता में भागीदारी प्राप्त करना चाहते हैं, तो इस तरह से इनका एक लक्ष्य होता है। तीसरा लक्षण है, गठबंधन एक अस्थायी प्रबंध होता है और सामान्यतः ये देखा भी गया है कि गठबंधन का प्रत्येक प्रमुख भागीदार अपनी राजनीतिक शक्ति में वृद्धि कर अकेले ही सत्ता प्राप्त करने की इच्छा भी रखता है। तो इस प्रकार से ये अस्थायी प्रबंध होता है। कई बार मिली जुली सरकारों के जो भागीदार दल होते हैं वो बीच में ही अपना समर्थन वापस ले लेते हैं, अपनी भागीदारिता खत्म कर देते हैं, तो सरकार को भी अल्पमत में आ जाना पड़ता है, सरकार को त्यागपत्र भी देना पड़ता है। चौथा लक्षण है, मिलीजुली सरकार का गठन समझौते के आधार पर होता है। इसमें कठोर सिद्धांतवादी राजनीति के लिए कोई स्थान नहीं होता है, यानी एक कॉमन प्रोग्राम बनाया जाता है, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाया जाता है जिस पे सारे भागीदार सहमत होते हैं और इस तरह से एक अस्थायी समझौता कर लिया जाता है। और मिलीजुली सरकार ऐसे न्यूनतम कार्यक्रम के आधार पर कार्य करती है जिसे सत्ता में भागीदार दल अपनी विचारधारा की दृष्टि से आदर्श मानकर नहीं वरन समझौते की दृष्टि से अपनाते हैं। यानी कई बार अपने सिद्धांतों को छोड़ना भी पड़ता है राजनीतिक दलों के द्वारा, तो ये एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम तय कर लेते हैं, डिसाइड कर लेते हैं। पांचवा लक्षण है, मिलीजुली सरकार की संकल्पना और प्रबंध में एक मूलभूत विकासशीलता होती है। ये विकासशीलता अनेक रूपों में हो सकती है। ये सरकार नवीन और चुनौतीपूर्ण स्थिति का सामना करने के लिए किसी विशेष राजनीतिक तकनीक को अपना सकती है। इसके अतिरिक्त सहमिलन की राजनीति में एक राजनीतिक दल आज जिसका सबसे अधिक प्रबल रूप में विरोध कर रहा है, कल उसे अपना सहयोगी समझ सकता है। यानी कई ऐसे राजनीतिक दल हुए हैं जिनका पहले आपस में विरोध रहा है, लेकिन सत्ता को प्राप्त करने के लिए मिलीजुली सरकार के रूप में उन्होंने सहयोगी के रूप में कार्य किया है।
हम जानते हैं कि प्रमुख राजनीतिक दलों में आपस में जो बैरभाव रहता है वो सबको पता होता है, लेकिन कभी-कभी ये भी क्या करते हैं, सत्ता प्राप्ति के लिए मिलीजुली सरकार बना लेते हैं। जैसे यूपी में हुआ है, बीएसपी का समर्थन कांग्रेस ने भी लिया है, बीएसपी का समर्थन बीजेपी भी लेती है। इसी तरह से जो हमारी समाजवादी पार्टी है उसका समर्थन भी लिया गया है। समाजवादी पार्टी ने भी मिलकर के बीएसपी के साथ भी मिलकर के चुनाव लड़ा है। तो इस तरह से ये गठबंधन करते हैं। ये थे लक्षण। अब हम बात करते हैं कि मिलीजुली सरकारों या गठबंधन सरकारों के विभिन्न प्रतिमान कौन-कौन से हैं, विभिन्न मॉडल कौन-कौन से हैं। तो पहली हम बात करते हैं, पहला जो बिंदु आता है, पहली बात करते हैं एक दल की प्रधानता वाला गठबंधन, यानी ऐसा दल जिसमें किसी एक दल की प्रधानता हो। इस गठबंधन में एक राजनीतिक दल की प्रधानता होती है और एक या अधिक छोटे राजनीतिक दल उस प्रमुख दल के साथ जुट जाते हैं। ये छोटे राजनीतिक दल सरकार के जीवन और कार्यक्रम को प्रभावित तो करते हैं, लेकिन नियंत्रित नहीं कर पाते। सामान्य स्थिति ये होती है कि किसी छोटे राजनीतिक दल के सरकार से अलग हो जाने पर भी सरकार बनी रहती है और मिलीजुली सरकार का यह प्रतिमान कुछ अर्थों में एक दलीय सरकार के समान आचरण करता है। विशेष रूप से यह स्थिति उस समय होती है जब मिलीजुली सरकार का नेतृत्व एक शक्तिशाली राजनीतिक व्यक्तित्व के द्वारा किया जा रहा हो। तो मैं आपको बता दूँ, 1981 से 2000 के वर्षों में ज्योति बसु, जो पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री रहे हैं, ज्योति बसु के नेतृत्व में पश्चिम बंगाल की मिलीजुली सरकार इस प्रतिमान का उदाहरण है। यानी मुख्य रूप से ज्योति बसु के नेतृत्व में वहाँ का जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसका वहाँ उसकी प्रधानता थी और बाकी छोटे-छोटे दलों ने मिलकर के सरकार को चलाया है। दूसरा मॉडल है लगभग समान शक्तिशाली दो परस्पर विरोधी गठबंधन। पर लगभग समान शक्तिशाली दो परस्पर विरोधी गठबंधन। ये गठबंधन सामान्यतः चुनाव के पूर्व ही बन जाते हैं और राज्य की राजनीति इन दो गठबंधनों में बंट जाती है। मित्रों, केरल की राजनीति इसका उदाहरण है। केरल की राजनीति के दो गठबंधन हैं। पहला है संयुक्त लोकतांत्रिक गठबंधन, जिसका नेतृत्व कांग्रेस के द्वारा किया जाता है। संयुक्त लोकतांत्रिक गठबंधन जिसका नेतृत्व कांग्रेस के द्वारा किया जाता है, और दूसरा संयुक्त वाम मोर्चा गठबंधन, जिसका नेतृत्व सामान्यतः मार्क्सवादी दल के द्वारा किया जाता है। इस स्थिति में सामान्यतः जनता ही निर्णय दे देती है कि किस गठबंधन को सत्ता प्राप्त होगी। तो ये है लगभग समान शक्तिशाली दो परस्पर विरोधी गठबंधन। तो ये दो मॉडल हुए। तीसरा मॉडल है निषेधात्मक आधार पर गठित अनेक राजनीतिक दलों का गठबंधन।
ये अनेक राजनीतिक दलों का ऐसा गठबंधन होता है जिसमें भागीदारी दल, भागीदार दल किसी अन्य राजनीतिक दल को अपना समान और शक्तिशाली शत्रु मानते हैं और उस शक्तिशाली शत्रु को सत्ता से दूर रखने के लिए गठबंधन की राजनीति को अपनाते हैं। इस प्रतिमान में या इस मॉडल में सामान्यतः क्या होता है, मिलीजुली सरकार के भागीदार दलों के बीच समान राजनीतिक विचारधारा का तत्व नहीं होता है। जैसे कि उन्नीस सौ सड़सठ से सत्तर के वर्षों में भारतीय संघ के कुछ राज्यों में गैर कांग्रेसवाद या कांग्रेस विरोध को आधार बनाकर मिलीजुली सरकारों का गठन हुआ था। यानी कांग्रेस को सत्ता में नहीं आने देना है, कांग्रेस का विरोध करना है, इसलिए क्या हुआ, गठबंधन सरकारों का चलन हुआ। भारत में अब तक जब कभी केंद्र में मिलीजुली सरकार का गठन हुआ है तब उसका गठन निषेधात्मक आधार पर ही हुआ है। इसी तरह से उन्नीस सौ छियानवे के पूर्व कांग्रेस विरोध के आधार पर गठबंधन बने थे और ग्यारहवीं लोकसभा चुनाव के बाद भाजपा विरोध के आधार पर गठबंधन बना। तो निषेधात्मक आधार पर और सामान्यतः चुनाव के पश्चात गठित इस इन गठबंधनों में अवसरवादिता का तत्व बहुत प्रबल रहता है। मित्रों, आपको अभी याद होगा बिहार में चुनाव हुए थे, बिहार विधानसभा के चुनाव हुए थे। तो बिहार विधानसभा में महागठबंधन बना था और महागठबंधन में बहुत सा जैसे कांग्रेस है, रा, राष्ट्रीय जनता दल जो आपका लालू वाला है, तो ये मिलकर के महागठबंधन मिलकर के और विरोध किसका कर रहा था इन्होंने, बीजेपी और जो नीतीश कुमार हैं उनकी पार्टी का विरोध करने के लिए कि उनको नहीं आने देना है सत्ता में, तो महागठबंधन बना था और मिलकर के उन्होंने चुनाव लड़ा था। चौथा प्रतिमान है राष्ट्रीय सरकार। गठबंधन का चौथा प्रतिमान राष्ट्रीय सरकार के रूप में होता है। इस राष्ट्रीय सरकार का गठन सामान्यतः राष्ट्रीय संकट यानी बाहरी आक्रमण अथवा अन्य कोई गंभीर चुनौती के समय उसका सामना करने के लिए किया जाता है और राष्ट्रीय सरकार में देश के सभी प्रमुख राजनीतिक दल शामिल होते हैं। द्वितीय महायुद्ध के समय ब्रिटेन में राष्ट्रीय सरकार का गठन हुआ था। इस सरकार में प्रधानमंत्री थे अनुदार पार्टी के नेता विंस्टन चर्चिल और उप प्रधानमंत्री थे मजदूर दल के नेता क्लीमेंट एटली। यानी वहाँ ब्रिटेन में दो प्रमुख राजनीतिक दल है, एक लेबर पार्टी है, एक कंजर्वेटिव पार्टी है। तो वहाँ द्वितीय महायुद्ध के समय जो है लेबर पार्टी के जो नेता थे क्लीमेंट एटली, वो उप प्रधानमंत्री थे और कंजर्वेटिव पार्टी के जो विंस्टन चर्चिल थे वो प्रधानमंत्री थे। तो ये राष्ट्रीय सरकार का गठन किया गया था। भारत में राष्ट्रीय सरकार के गठन की कुछ परिस्थितियाँ विभिन्न स्तरों पर चली तो थी, लेकिन मित्रों आज तक कभी भी राष्ट्रीय सरकार का गठन नहीं हुआ है। तो ये था मिलीजुली सरकारों या गठबंधन सरकारों के विभिन्न प्रतिमान, यानी कौन कौन से मॉडल है जिसमें एक दल की प्रधानता वाला गठबंधन जिसमें एक दल प्रधान होता है, दूसरा लगभग समान शक्तिशाली दो परस्पर विरोधी गठबंधन होते हैं, दोनों ही बराबर टक्कर के होते हैं। तीसरा है किसी दल विशेष को सत्ता में नहीं आने देने के लिए जो निषेधात्मक आधार होता है, उससे जो राजनीतिक दलों का गठबंधन बनता है। और चौथा है राष्ट्रीय सरकार, जिसमें विभिन्न दलों के, महत्वपूर्ण दलों के नेताओं को सम्मिलित करके सरकार बनाई जाती है। तो ये थे मिलीजुली सरकारों या गठबंधन सरकारों के विभिन्न प्रतिमान। अब हम बात करते हैं भारतीय राजनीति और मिलीजुली गठबंधन सरकारों की। मित्रों, सामान्यतः यह सोचा जाता है कि द्विदलीय व्यवस्था में एक दलीय सरकार का गठन होगा और बहुदलीय व्यवस्था में किसी एक राजनीतिक दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं होने के कारण मिलीजुली सरकार का गठन करना होगा। तो भारत लंबे समय तक इस सामान्य नियम का अपवाद रहा है और इस स्थिति का कारण था भारत की बहुदलीय व्यवस्था में एक राजनीतिक दल को प्रधानता की स्थिति प्राप्त होना। यानी भारत में बहुत सारे राजनीतिक दल थे, फिर भी लगभग कांग्रेस का क्या है बार बार निर्वाचित होना इस बात का संकेत था कि भारत में जो है एक दल की प्रधानता है। उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के उन्नीस सौ छियासठ तक ये स्थिति बनी रही। कांग्रेस न केवल केंद्र में वरन अधिकांश राज्यों में भी प्रधानता की स्थिति में थी। उन्नीस सौ इकहत्तर छिहत्तर के वर्षों में पुनः और उन्नीस सौ अस्सी अठासी के काल में केंद्र और अधिकांश राज्यों में फिर से यह स्थिति हो गई कि कांग्रेस की प्रधानता रही है। विभिन्न राज्यों में भी और केंद्र में भी कांग्रेस की सरकार रही है। इस प्रकार भारत के संवैधानिक इतिहास में एक दल की सरकार का सामान्य स्थिति के रूप में और मिलीजुली सरकारें अपवाद स्वरूप रही है। लेकिन अब क्या है, केंद्रीय स्तर पर भी और अधिकांश राज्यों में भी मिलीजुली सरकार एक सामान्य स्थिति बन गई है। भारतीय राजनीति में कांग्रेस को जो प्रधानता की स्थिति प्राप्त थी वो अब समाप्त हो गई है और कोई एक राजनीतिक दल जो है प्रधान्य की, प्रधानता की स्थिति में नहीं है। अतः राजनीतिक अनुमान ये है कि आगे आने वाले वर्षों में भी भारत में केंद्रीय स्तर पर और भारतीय संघ के लगभग आधे से अधिक राज्यों में मिलीजुली सरकारें ही गठित होंगी। तो भारत में मिलीजुली सरकारों का जो अध्ययन हम कर रहे हैं वो दो स्तर पर कर सकते हैं। एक है राज्यों के स्तर पर मिलीजुली सरकारें कब कब बनी हैं, दूसरा केंद्रीय स्तर पर मिलीजुली सरकारें हैं। तो इस तरह से इनका हम अध्ययन कर सकते हैं। तो केंद्र में मिलीजुली सरकारों का हम अध्ययन करें। सबसे पहले तो मित्रों, भारत में सामान्यतः एक दल की प्रधानता वाली बहुदलीय व्यवस्था रही है। दलीय व्यवस्था के इस स्वरूप के कारण लोकसभा में सामान्यतः एक राजनीतिक दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त था, लेकिन 1977 में ऐसा नहीं हुआ। 1977 में भारतीय संघ में केंद्र के स्तर पर पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार का गठन हुआ और वो हुआ जनता पार्टी का गठन। एक जनता पार्टी थी और उसने 1977 में और मिलीजुली सरकार बनाई और मिलीजुली सरकार में जो हम जानते हैं, मतभेद भी होते हैं, विवाद भी होते हैं, फिर भी ये सरकार बनाई गई और कुछ समय के लिए सरकार चली भी। तो पहली सरकार बनाई गई थी 1977 में जनता पार्टी के द्वारा। दूसरी मिली जुली सरकार फिर उन्नीस सौ उन्यासी में, सेवेंटी नाइन में बनाई गई, क्योंकि जनता पार्टी सरकार के जो उप प्रधानमंत्री थे चरण सिंह, चौधरी चरण सिंह और उनके समर्थक जो है वो दल बदल कर, उन्होंने दल बदल कर लिया और उन्होंने कांग्रेस द्वारा समर्थन मिलने पर क्या किया, बाहर से समर्थन मिलने पर और अपना बहुमत की घोषणा कर दी कि बहुमत हमें है। तो इस तरह से चौधरी चरण सिंह ने प्रधानमंत्री का पद पद की शपथ ली। तो पहली मिलीजुली सरकार के रूप में जनता पार्टी की सरकार मोरारजी भाई देसाई के नेतृत्व में और दूसरी चौधरी चरण सिंह के नेतृत्व में। ये सरकार भी बहुत कम टाइम तक रही और ये सरकार तो सदन में विश्वास मत भी प्राप्त करने नहीं गई, पहले इस्तीफा दे दिया इन्होंने क्योंकि कांग्रेस ने समर्थन नहीं दिया। दूसरी, तीसरी मिलीजुली सरकार है वीपी सिंह की सरकार, राष्ट्रीय मोर्चा की सरकार हम कह सकते हैं। ये दिसंबर 89 से अक्टूबर 90 तक चली थी, दिसंबर 89 से अक्टूबर 90 तक, लगभग 12-13 महीने। और ये भी बहुत छोटे समय की सरकार रही है। वीपी सिंह प्रधानमंत्री बने थे और उनको समर्थन मिला। समर्थन जो मिला वो बाहरी समर्थन था और बाहरी समर्थन जो है लगभग कब धराशायी हो जाए कोई नहीं कह सकता है। तो वीपी सिंह की सरकार भी अल्पकाल, अल्पकालीन सरकार थी। इसी तरह से चंद्रशेखर की सरकार बनी, वो और भी अल्पकालीन बनी है। नवंबर नब्बे में बनी और मई इक्यानवे में उनका वो सरकार चली गई। तो जो वीपी सिंह प्रधानमंत्री थे तो उनकी सरकार बाहरी समर्थन पर टिकी हुई थी और इसी तरह चंद्रशेखर सरकार बनी तब भी बाहरी समर्थन था, यानी वो जिन दलों ने समर्थन नहीं दिया वो सरकार में सम्मिलित नहीं थे। तो इस तरह से छोटे-छोटे कार्यकालीन प्रधानमंत्रियों के रहे, इनकी सरकारों के रहे। इसी तरह से उन्नीस सौ छियानवे से अठानवे में भी मिलीजुली सरकार बनी। ये चुनाव हुए थे अप्रैल मई छियानवे में और त्रिशंकु लोकसभा बनी और इस तरह से किसी एक दल को स्पष्ट बहुमत नहीं मिला, स्पष्ट नहीं बहुमत नहीं मिला तो इस विखंडित जनादेश के कारण क्या है, मिलीजुली सरकार बनी। भाजपा के नेतृत्व में छियानवे में ये जो सरकार बनी तो भाजपा को सबसे बड़े दल की स्थिति प्राप्त थी। तो भाजपा और सहयोगी दलों ने मिलकर के और सरकार बनाने का दावा प्रस्तुत किया और इस दावे को राष्ट्रपति ने स्वीकार किया और वाजपेयी जी को प्रधानमंत्री नियुक्त किया। तो भाजपा ने शिवसेना, अकाली दल और हरियाणा विकास पार्टी को साथ लेकर के एक मिलीजुली सरकार बनाई और इस मिलीजुली सरकार का कार्यकाल वास्तव में बहुत कम रहा, लगभग तेरह दिन का ही रहा।
फिर देवगौड़ा सरकार आई जून छियानवे में और गुजराल सरकार भी आई उन्नीस सौ अप्रैल सत्तानवे में। जून छियानवे में देवगौड़ा ने सरकार बनाई। ये वाजपेयी जी की तेरह दिन की सरकार के पतन के बाद जून छियानवे में देवगौड़ा सरकार पदासीन हुई और लगभग दस महीने बाद इस सरकार का पतन हो गया और अप्रैल सत्तानवे में गुजराल सरकार, इंद्र कुमार गुजराल प्रधानमंत्री बने। तो ये जो स्थितियाँ हैं सरकारों की, जो कभी तेरह दिन चलती हैं, कभी तेरह महीने चलती हैं, तीन साल चलती हैं, या जो भी पूरा कार्यकाल कर पाती है, नहीं कर पाती है, ये बहुत आ, क्या है, ऐसा समय था जब मिलीजुली सरकारें बन तो रही थी लेकिन सफल नहीं हो रही थी, सफलता से नहीं चल रही थी। लेकिन उसके बाद जो सरकारें बनी हैं, मिलीजुली सरकारें हैं, उन्होंने अपना पूरा कार्यकाल किया है, कार्यकाल पूरा किया है, जिसमें यूपीए की सरकार है जो कांग्रेस के नेतृत्व में थी, और अब एनडीए की सरकार है जो बीजेपी के नेतृत्व में एक कार्यकाल पूरा कर चुकी है, दूसरा कार्यकाल चल रहा है। उससे पहले कांग्रेस के नेतृत्व में यूपीए ने भी दो कार्यकाल पूरे कर लिए। तो ये अब जाकर के स्थिरता आई है कि हमारी मिलीजुली सरकारें जो हैं वो बन भी रही हैं और चल भी रही हैं। तो इस तरह से उससे पहले भी भाजपा के नेतृत्व में उन्नीस सौ अट्ठानवे में जो गठबंधन सरकार बनी है उसने भी अपना कार्यकाल पूरा किया है। तो इस तरह से मिलीजुली सरकारें जो हैं अब जाकर के स्थिरता को प्राप्त कर रही हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।